Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे negative and positive liberty. Important topic है, अच्छे से समझना इसे। अभी तक आपने चैप्टर में क्या पढ़ा है देखो, तो आप जो चैप्टर है हमारा Freedom, उस चैप्टर में आपने ये देखा कि Freedom आखिर होता क्या है। आपने मल्टीपल डायमेंशंस देखे कि Freedom, हाँ ये भी, इसे भी Freedom कहा जा सकता है, इसे भी Freedom कहा जा सकता है। Freedom जो है तो Freedom का मतलब क्या है? आजादी है, ठीक है, लेकिन आजादी में किसी प्रकार की बंदिशें नहीं होना चाहिए। अभी तक हम ये मान के चलते थे, लेकिन हमने देखा नहीं, Freedom का मतलब ये नहीं कि आपको एकदम खुली छूट दे दी जाए। Freedom का मतलब ये भी होता है कि आपके ऊपर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकें, ठीक है। तो हमने ये देखा कि हाँ, freedom comes with some constraints. अब वो कॉन्स्ट्रेंट्स कहां से आते हैं, कॉन्स्ट्रेंट्स क्यों जरूरी है, ठीक है, आप कैसे तय करोगे आप, तो आपने लास्ट video में जाना कि हार्म प्रिंसिपल जो है, तो उससे हमें समझ में आया कि अच्छा Freedom के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट्स लगाना है तो आप कैसे कॉन्स्ट्रेंट्स लगाओगे, ठीक है। तो ये पूरी कहानी जानी समझी आपने अभी तक चैप्टर में। अब जो आपके सामने टॉपिक है एक, वो क्या है, वो है negative and positive liberty. आप नेगेटिव और Positive Liberty को यहां पे पढ़ने वाले हो, समझने वाले हो। अब देखो यहाँ पे दो डायमेंशन दिए Freedom के, या फिर जो Freedom स्कूल है तो वहां पे आप, आपने जब डेफिनेशन भी पढ़ी थी Freedom की, तो आपने Freedom को दो डायमेंशन से देखने की कोशिश करी थी। क्या दो डायमेंशन थे? तो freedom as the absence of external constraints, और दूसरा freedom as the expansion of opportunities to express oneself, और we can say freedom means creating a situation where individual can develop his or her potential. आपने दो डायमेंशन देखे थे ना, तो अभी आगे आने वाले दो मिनट के लिए सिर्फ इतना मान के चलो, आपको ऑटोमेटिकली चीजें समझ में आ जाएगी कि ये वाला जो डायमेंशन है Freedom का, ठीक है, कि जहां पे आप क्या बोल रहे हो कि कोई कॉन्स्टेंट नहीं होना चाहिए, ये वाले डायमेंशन को आप Negative Liberty मानोगे, ठीक है। और जो दूसरा डायमेंशन है Freedom का, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, मतलब आप जहां पे लोगों को स्पेस दे रहे हो कि आप अपनी पोटेंशियल को डेवलप करो, उसे आप उसे आप क्या कहोगे, Positive Liberty मानोगे, ठीक है। दो मिनट के लिए मान के चलो, ठीक, अभी जब समझाऊंगा तो अपने आप क्लियर हो जाएगा वो, क्लियर है। तो अब देखो यहां पे, अब कहानी कहां आ गई है, कहानी यहां पे आ गई है कि यही चीजें जो है तो इन्हें नेगेटिव और Positive Liberty रिस्पेक्टिवली कहा जाता है। Negative Liberty क्या होता है, अभी आपने नाम सुने ना, तो मैं अगर आपसे सवाल पूछूं कि आपको कौन सी लिबर्टी पसंद आई है, तो majority of you would go with positive liberty. आपको लगेगा कि Positive Liberty ज्यादा सही है, Positive Liberty सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब दोनों ही जो लिबर्टी है उनके पॉजिटिव्स भी हैं, उनके नेगेटिव्स भी है। इसके लिए हमें उन्हें जानना जरूरी है पहले। तो हम देखते हैं Negative Liberty क्या होती है। Negative liberties define and defend, negative liberty define and defend individual as inviolable, ठीक है। इंडिविजुअल एज इनवायलेबल मतलब क्या है कि rights of the individual can not be infringed in any case. तो Negative Liberty में जब आप uh, बात करते हो कि Negative Liberty क्या होती है, तो वो इस तरह की Freedom देने की बात करती है कि इंडिविजुअल की Freedom सबसे ऊपर, सर्वोपरि, मतलब आप इसको किससे जोड़ सकते हो। देखो मैंने आपको तब भी बताया था कि जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी समझी तो उसमें आपने एक पर्सपेक्टिव क्या देखा था, क्लासिकल लिबरलिज्म वाला, जहां पे वो इंडिविजुअल्स को बहुत ज्यादा कह सकते हैं प्रायोरिटी देते हैं। दूसरा आपने जो क्लासिकल के बाद में कह सकते हैं कि मॉडर्न लिबरलिज्म को देखा, तो मॉडर्न लिबरलिज्म में कहानी कैसे बदल जाती है? मॉडर्न लिबरलिज्म में थोड़ा सा मैं ऐसा समझ में आता है कि नहीं, स्टेट का भी एक इंपॉर्टेंट रोल आता है इंडिविजुअल्स के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाने का, वेलफेयर स्टेट का काम करने का, ठीक है। तो ये जो डेफिनेशन है ना Negative लिबर्टी की, ये आपको वेलफेयर लिबरलिज्म के साथ जोड़ के देखना है, ठीक है। तो Negative लिबर्टी क्या बोलती है? Negative लिबर्टी इंडिविजुअल को बहुत ज्यादा इनवायलेबल बताती है कि उसे आ, मतलब आप क्या इंडिविजुअल के राइट्स को किसी तरह से इन्फ्रिंज नहीं कर सकते, इंडिविजुअल्स की जो पोजीशन है सोसाइटी में सबसे अच्छी है, ठीक है। तो no external authority can interfere and individual has the right to do whatever one likes, ठीक है। तो अब यहां पे देखो, no external authority can interfere, तो यहां पे ये जो डायमेंशन है किस चीज का, यहां पे जो एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स को रोकने का, एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स को कहा जा रहा है, तो इस डायमेंशन को बताया जा रहा है। No external authority can interfere and individual has the right to do whatever one likes. आया ना समझ में? तो एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जा रही है। अब क्या होता है देखो, अब एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जा रही है कि कॉन्स्ट्रेंट्स किसी प्रकार के नहीं लगाए जाने चाहिए इंडिविजुअल के ऊपर। तो इंडिविजुअल के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट कहां लगाएंगे? जहां पे इंडिविजुअल, जैसे हमने हार्म प्रिंसिपल में देखा कि वो सीरियस हार्म कॉज कर रहा है, ठीक। तो यहां पे बात वही आती कि इंडिविजुअल का एरिया कितना रहेगा, ठीक है। तो इंडिविजुअल का एरिया कितना रहना चाहिए कि इंडिविजुअल कहां तक अपनी Freedom को, अपनी लिबर्टी को एक्सरसाइज कर सकता है। अब ऐसे तो इंडिविजुअल क्या बोल देगा कि मेरी लिबर्टी है कि मैं मेरे पड़ोसी के घर में जाके, उनके किचन में जाके उनके डब्बे में से कुछ भी निकाल के खा जाऊं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये उसका एरिया थोड़ी ना है, मतलब अगर आप देखोगे तो ये उसका एरिया ऑफ इंटरफेरेंस नहीं है, वो तो दूसरों के एरिया में घुस रहा है। तो इस तरह से डिबेट्स हैं इस चीज के ऊपर कि what should be the area of interference, कि कितने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस में एक्सटर्नल अथॉरिटी को नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये minimum area of non interference जो है वो क्या है, उस चीज को लेकर डिबेट चलती रहती है जब आप Negative लिबर्टी की बात करते हो। तो Negative लिबर्टी में इस चीज को डिफाइन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि क्या कितना एरिया जो है वो minimum area of non interference की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे तो इंडिविजुअल्स क्या चाहेंगे पता है, इंडिविजुअल्स क्या चाहेंगे कि हमेशा उनको हर चीज पे आजादी रहे, ठीक, हर चीज पे आजादी रहे मतलब वो जैसा सोचना चाहे, कोई भी ऐसा चाहेगा क्या कि मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस कम हो? इंडिविजुअल तो एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा, और जब वो अपने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस को एक्सपेंड करेगा या फिर कह सकते हैं कि अपने जो स्कोप है अपनी, ठीक है, Freedom की, अपनी लिबर्टी की, उसको जब एक्सपेंड करेगा तो वो फॉर श्योर किसी दूसरे के एरिया में एनक्रोच करेगा। ऐसे जैसे कि अगर ये सोसाइटी है, इंडिविजुअल्स हैं, ये इंडिविजुअल्स हैं, अब इंडिविजुअल्स क्या करने की कोशिश करेंगे, सब अपने अपने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस को बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन in this process it is bound that they are going to intrude into the area of others, ठीक है। तो ये एक डिबेट रहती है कि मिनिमम एरिया ऑफ इंटरफेरेंस क्या होना चाहिए, जिसके बाहर अगर इंडिविजुअल्स अपनी लिबर्टी को एक्सरसाइज करेंगे तो एक्सटर्नल अथॉरिटी उनके ऊपर क्या कर सकती है, कॉन्स्ट्रेंट्स लगा सकती है। और जब एक्सटर्नल अथॉरिटी कॉन्स्ट्रेंट्स लगाएगी तो इस सेंस में वो Negative लिबर्टी वाली जो डेफिनेशन है, ठीक है, लिबर्टी की जो Negative डेफिनेशन है कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, तो उसके अगेंस्ट जाएगी। और फिर वहीं पर क्या होते हैं, बवाल होते हैं। तो बहुत सारे सवाल ऐसे पूछे जाते हैं क्या कि जैसे स्कूल में ड्रेस पहनना, वो तो ड्रेस पहनना तो मेरा, ये तो एकदम मेरे से जुड़ा हुआ इशू है, ठीक है, कि स्कूल में मुझे क्या ड्रेस पहनना है। अगर मान लो मुझे रेड कलर के शर्ट पहन के जाने की इच्छा है, लेकिन स्कूल वाले क्या बोलते हैं कि नहीं आप रेड कलर का शर्ट पहन के नहीं आओगे, आप स्कूल की यूनिफॉर्म जो है वो पहन के आओगे, तो आप फिर आप वहां पे ऐसे मुद्दा उठाओगे क्या कि ये तो मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है, मेरी ड्रेस पहनना है, मुझे किसी और को हर्ट भी नहीं कर रहा हूं, कोई सीरियस हार्म भी नहीं क्रिएट कर रहा हूं, फिर मुझे क्यों रेड कलर की ड्रेस नहीं पहन के आने दे रहे हैं, ठीक है। तो आप सोचना जरा कि क्या आपका ये सोचना सही है। लिबर्टी का हवाला देते हो आप, ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट हो तो आप तो कल पहुंच भी जाओगे। अपने टीचर से पूछना कि स्कूल में सभी को अपने अपने हिसाब से कपड़े पहन के क्यों नहीं आने दिया जाता है, क्यों हम वहां पे, मतलब हमारा जो एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है, हम ऐसा तो नहीं किसी और को परेशान कर रहे हैं, हम तो अपनी लिबर्टी एंजॉय करना चाह रहे हैं, अपने पसंद के कपड़े पहनना चाह रहे हैं, ठीक है। अब विराट कोहली को अगर मतलब ऐसा लग रहा है कि नहीं ये व्हाइट यूनिफॉर्म में नहीं खेलना है या फिर इंडियन क्रिकेट टीम की जर्सी नहीं पहनना है, विराट कोहली को लग रहा है कि बढ़िया शॉर्ट्स में खेलना है, ठीक है, क्रिकेट, तो वो करे क्यों नहीं, मतलब वो तो खुद की एरिया ऑफ इंटरफेरेंस होगी ना, लेकिन फिर भी उसको आ, क्या किया जा रहा है, टीम के गाइडलाइन के हिसाब से ड्रेस पहनना पड़ रही है। तो क्या वो सही है, क्या वो Negative Liberty की डेफिनेशन के हिसाब से लिबर्टी के ऊपर एंक्रोच करना, Freedom के ऊपर एंक्रोच करना होगा नहीं होगा? सोचना, डिबेट करना, अपने क्लासमेट से, अपनी क्लास टीचर से इस मुद्दे पे बहस करना थोड़ी सी, और अगर आपके अभी कोई व्यू पॉइंट है तो आप कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। चलो, तो ये Negative Liberty होगी। आगे ना समझ में कैसे कनेक्ट करा हमने Negative Liberty को, आप एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स वाला जो डायमेंशन है Freedom का उसके साथ देखना, क्योंकि क्योंकि यहां पे बात क्या की जा रही है, मुझे अपना एरिया ये है, उसके ऊपर कांस्टेंट नहीं चाहिए। अब Positive Liberty को अगर देखें तो वो क्या कहती है, देखो liberty lies in the removal of hindrance. तो यहां पे भी क्या है, बात वही की जा रही है कि कॉन्स्टेंट्स नहीं लगाए जाए, तो यहां पे ना लगाने की जगह क्या की बात की जा रही है, यहां पे हटाने की बात की जा रही है कॉन्स्टेंट्स को, ठीक है। देखो ना लगाना और कॉन्स्टेंट्स हटाना दोनों चीजें बहुत अलग है, ठीक है। सुनने में एक जैसा लग रहा होगा, यहां पे बात की जा रही है कि कॉन्स्टेंट्स मत लगाओ, ठीक है। लिबर्टी को यहां पे किस डायमेंशन से देखा जा रहा है कि हमारे ऊपर बंदिशें नहीं लगाना, और यहां पे लिबर्टी को किस डायमेंशन से देखा जा रहा है, हमारे ऊपर जो बंदिशें लगी है उन्हें हटा दो। अब बोलोगे सर एक ही चीज है दोनों, नहीं बाबू दोनों अलग है। यहां पे आप क्या कर रहे हो, गवर्नमेंट को रोक रहे हो, यहां पे आप गवर्नमेंट को बोल रहे हो कि आप बंदिशें हटाओ। रोकना और बोलना दोनों चीजों में डिफरेंस है। मतलब क्या है, देखो देखो तो क्या है कि positive liberty is concerned with the relationship between individual and the society, ठीक है। और Positive Liberty में क्या किया जाता है, people seek for the conditions for the development of individual personality, ठीक है। क्या है Positive Liberty में Freedom को आप कैसे देख रहे हो, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, ठीक है, वन सेल्फ मतलब क्या है कि आप अपने आप को बेहतर तरीके से एक्सप्रेस कर पाओ। अगर क्या आपके पास माइक नहीं है, ठीक, वो हिंड्रेंस है कि आपके पास माइक नहीं है। अब आप, मैं आपको बहुत लेमैन एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, कि आप क्या बोल रहे हो कि आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाह रहे हो। जैसे यहाँ पे बात की गई कि आपके पास में क्या होना चाहिए, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, ठीक है। तो आपके पास माइक नहीं है तो आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, तो वो एक हिंड्रेंस है। अब आप क्या बोल रहे हो, आप गवर्नमेंट से ये बोलोगे कि आप हमें माइक दो, तो गवर्नमेंट ने आपको माइक दे दिया, वो हिंड्रेंस हट गई, अब आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हो, तो वो क्या हो गई, आप अपनी लिबर्टी को एंजॉय कर पा रहे हो, वो Positive Liberty का डायमेंशन हुआ। आया ना समझ में? तो positive liberty lies in the removal of hindrance, ठीक है। It is concern with the relationship between individual and the society. तो इंडिविजुअल जो है वो सोसाइटी में किस तरह से अपने आप को ग्रो कर सकता है, ठीक है, और उस अपने आप को ग्रो करने की जब उसे अपॉर्चुनिटीज दी जाएगी तो वो Positive Liberty की डेफिनेशन में आएगी। Conditions for the development of individual personality, individual is like individual is like a flower, ये एग्जांपल अच्छे से समझो। तो Positive Liberty किस चीज पे बेस्ड होती है कि इंडिविजुअल जो है ना वो एक फ्लावर की तरह है, इंडिविजुअल की अपनी एक आइडेंटिटी है और उसको आपको बनाए रखना होगा, मतलब वो फ्लावर है तो फ्लावर की आइडेंटिटी बनाए रखना होगी, उसको सब्जी नहीं बना देना उसकी, ठीक है, वो फ्लावर रहेगा, लेकिन उस फ्लावर की ग्रोथ के लिए आपको जितनी भी हिंड्रेंसेस हैं उन्हें हटाना होगा। हिंड्रेंसेस कैसे आ रही हैं? तो हिंड्रेंसेस जैसे आपको अगर उसको सनलाइट चाहिए तो सनलाइट दो, ठीक है, आ, फिर कह सकते हैं क्या कि उसे सॉइल चाहिए, सॉइल दो अच्छी, ठीक है, उसे खाद चाहिए खाद दो, फिर ही तो वो क्या कर पाएगा, फ्लावर ग्रो कर पाएगा ना। तो इस सेंस में इंडिविजुअल सेंट्रिक ये भी है, इंडिविजुअल सेंट्रिक ये भी है, लेकिन यहाँ पे इंडिविजुअल जो है तो यहाँ पे फ्लावर जो है तो ये आ, मतलब यहाँ पे छुई मुई टाइप से है वो वो क्या बोल रहा है कि नहीं कांस्टेंट कुछ नहीं होना चाहिए, मतलब बंदिशें कुछ नहीं है तो मैं एकदम आजाद हूं, तब मेरी लिबर्टी मैं सही तरह से एंजॉय कर पा रहा हूं। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहे हैं वो, यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है मुझे मेरी Freedom कैसे दे कि मुझे वो पोटेंशियल, मेरी पोटेंशियल को डेवलप कर दे कि मैं अपनी Freedom को एंजॉय कर पाऊं, ठीक है। चलो तो देखो अभी इसमें आपको एक और डायमेंशन में दिखाता हूं, उसके बाद में कुछ एग्जांपल लेंगे, चीजें और क्लियर होगी कि Negative Liberty की अगर बात करें ना तो Negative Liberty को नेगेटिव क्यों कहा जा रहा है पता है? क्योंकि ये क्या है, ये एक तरह से ऐसे सवाल उठाती है over what area I am master, ठीक है। It is concern with the explaining the idea of freedom from. तो Negative Liberty को नेगेटिव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये हमेशा क्या है, इंट्रोवर्ट टाइप से आ रही है। इंट्रोवर्ट टाइप से मतलब कैसे आ रही है कि वो सोसाइटी से एक्सपेक्ट कर रही है, इंडिविजुअल जो है इंडिविजुअल सोसाइटी से एक्सपेक्ट कर रहा है Negative Liberty में कि आप उसके एरिया में दखल मत दो, ठीक है, आप उसको इन सारी चीजों से फ्री कर दो। तो वो क्या चाहता है, Freedom फ्रॉम चाहता है, Freedom फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है। Negative Liberty में इंडिविजुअल क्या चाह रहा है, Freedom फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट, और वो सोसाइटी से अपने आप को अलग देख के बात कर रहा है, ठीक है। बोल रहा है कि मेरी Freedom मैं अपने हिसाब से एंजॉय करूंगा, सारी चीजें सोसाइटी से कुछ लेना देना नहीं, सोसाइटी मेरे ऊपर किसी प्रकार की कोई इंपोजिशन ना लगाए, ठीक है। तो ये Freedom फ्रॉम वाला कंसेप्ट है यहाँ पे, ठीक। वहीं पे आप Positive Liberty पे देखोगे ना तो जैसे ये सवाल उठता है यहाँ पे, हु गवर्न्स मी, तो जवाब क्या मिलेगा कि आई गवर्न my self, मैं अपने आप को गवर्न करता हूं। अब मुझे अपने आप को जब गवर्न करना तो यहाँ पे सवाल क्या जुड़ता है, it is concern with explaining the idea of freedom to, ठीक है। तो ये Freedom फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट की बात करता है और ये बात करता है Freedom टू, मतलब Positive Liberty में आप Freedom को कैसे एंजॉय कर रहे हो, freedom to have Freedom to have a quality education, ठीक है, freedom to have a quality education, ये क्या हो गया, ये आपकी Positive Liberty का डायमेंशन हो गया कि आप Positive Liberty चाहते हो। Positive Liberty में आप क्या चाहते हो, Freedom को आप अपनी पोटेंशियल को डेवलप करवाने के हिसाब से देख रहे हो, और यहां पे आप क्या कर रहे हो, आप अपने इंडिविजुअल आइडेंटिटी को बचाए रखने की बात कर रहे हो। ऐसा नहीं कि यहां पे इंडिविजुअल आइडेंटिटी खत्म हो जाएगी, लेकिन यहां पे इंडिविजुअल इंडिविजुअल आइडेंटिटी जो है तो वो सोसाइटी के साथ ग्रो करना चाहती है, ठीक है। जैसे सोसाइटी है तो वो इंडिविजुअल और इंडिविजुअल फिर सोसाइटी से सीख करता है, I should have the freedom to have a quality education, ठीक है। अब वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है, freedom to participate in decision making, ठीक है। तो मतलब क्या है, कॉन्स्ट्रेंट से उसे लेना देना नहीं है, वो यहां पे देखता है कि मैं अपने आप को कितना डेवलप कर पा रहा हूं, डेवलप करने की मुझे आजादी है कि नहीं है। और यहां पे क्या देखा जा रहा है कि मैं अपनी आइडेंटिटी को बचाए रखूं, मेरे ऊपर जो मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है वो बढ़ते रहना चाहिए, मेरे अधिकार जो है मुझे ज्यादा रहना चाहिए, एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट जो है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ऐसे जब आप देखोगे तो Negative Liberty हो गई है, ठीक है, यहां पे आप देखोगे तो Positive Liberty हो गई है। अब आपको मैं एक जो बुक में नहीं है उस डायमेंशन से दिखाने की कोशिश करता हूं, स्टेट के डायमेंशन से। Negative Liberty क्या चाहेगी कि स्टेट का इंटरफेरेंस ना हो, Positive Liberty क्या चाहेगी कि स्टेट का इंटरफेरेंस ना हो। ये स्टेट को कह सकते हैं कि सस्पिशियस वे में देखती है, ये स्टेट को वेलफेयर स्टेट के वे में देखती है। कुछ धुंधला धुंधला ध्यान आया, ठीक है। तो वही क्लासिकल लिबरलिज्म में Negative Liberty की डेफिनेशन, या फिर कह सकते हैं क्लासिकल टाइम पीरियड में, पुराने टाइम पीरियड में लिबर्टी को Negative डायमेंशन से देखा जाता था, नए टाइम पीरियड में लिबर्टी को पॉजिटिव डायमेंशन से देखा जाता है। इसीलिए Negative और पॉजिटिव ये हो गया, ठीक है, कि Negative इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि यहाँ पे आप, अब इसके मैं आपको ड्रॉबैक्स समझाऊंगा तो और चीजें क्लियर हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे बात करते हैं freedom, freedom to participate, freedom to have participation in decision making, freedom to have, freedom to develop their mind and intellect, ठीक है। मतलब ये बात करते हैं कि स्टेट जो है वेलफेयर स्टेट का काम करे, एजुकेशन प्रोवाइड करे ताकि हम अपने आप को डेवलप कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिविजुअल को एज ए कोर कंसिडर किया जा रहा है, यहाँ पे सोसाइटी को एज ए कोर कंसिडर किया जा रहा है। इसका ड्रॉबैक क्या हो सकता है पता है? Negative, जैसे इसाया बर्लिन एक थिंकर है, ठीक है, एक पॉलिटिकल थिंकर है, तो आप उनके आइडिया से समझाता हूं मैं आपको, आप पढ़ोगे और आगे इनके बारे में जैसे आप Political Science लोगे ना, तो इसाया बर्लिन एक एग्जांपल देते हैं कि Negative Liberty में इंडिविजुअल तो क्या बोलेगा, मेरे ऊपर कांस्टेंट नहीं होना चाहिए, ये रेड रेड लाइट क्यों लगाया, ठीक है, मेरी क्या इच्छा है कि मैं गाड़ी अपने हिसाब से चलाऊं, ठीक है, वो मेरे पास Freedom होना चाहिए कि freedom to ride a bike, ठीक है, दिया आपको Freedom. अब बोल रहे हो कि freedom to ride a bike है तो ये रेड लाइट क्यों लगा दिया, रेड लाइट नहीं होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, अपनी उस Freedom को एंजॉय करूंगा, गाड़ी चलाऊंगा अपने हिसाब से। जैसे आप Negative Liberty एंजॉय कर रहे हो, चलो तो एक अंकल जो है वो Negative Liberty एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है, ये उनकी गाड़ी है उस पर बैठे हैं और जा रहे हैं इस रास्ते, ठीक है। अब एक अंकल ऐसे ही हैं और Negative Liberty वाले, ये उनकी गाड़ी है और ये उनकी गाड़ी पे बैठ के ये भी जा रहे हैं, ठीक है, ये इस रास्ते जा रहे हैं। अब दोनों रेड लाइट की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब वो क्या चाह रहे हैं कि कोई कांस्टेंट हो ना उनके ऊपर, समझना अच्छा एग्जांपल है, उनके ऊपर कोई कांस्टेंट हो ही ना। अब क्या होगा, दोनों अंकल जब अपनी Negative लिबर्टी वाली डेफिनेशन से बोलते हैं कि there should be absence of constant और अपनी गाड़ी भगाते हुए ला रहे हैं, तो दिखती बात है कि जब वो टकराएंगे ना तो Negative Liberty को एंजॉय करते करते you are bound to harm your own self, ठीक है, आप अपने आप को ही नुकसान पहुंचाओगे। ये इंसान को अंदर से खोखला कर देती है Negative Liberty एक समय पे आके, ठीक है, कि कॉन्स्टेंट जो है मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जो है वो लगाए जा सकते हैं, तो इसीलिए आप आपकी Freedom की जब बात करोगे कि गाड़ी हमें राइड करना है वो दिए, लेकिन अगर कॉन्स्टेंट्स की रिस्पेक्ट करोगे, रेड लाइट की रिस्पेक्ट करोगे तो क्या होगा, वो आपका ही भला करेंगे, ठीक है, आपकी ही Freedom को अच्छे से आप खुद रहोगे तभी तो गाड़ी आगे चला पाओगे, रेड सिग्नल पे अगर ठुका जाओगे तो फिर क्या गाड़ी कैसे आगे जाएगी, ठीक है। तो वो कहानी यहाँ पे आया समझ। Negative Liberty का ये ड्रॉबैक होता है कि वो इंडिविजुअल को एज ए कोर मान के चलती है और लॉन्ग टर्म में क्या होता है, इंडिविजुअल्स को उसका नुकसान भी हो जाता है Negative Liberty का। Positive Liberty का भी कोई ड्रॉबैक हो सकता है क्या सर? Positive Liberty में तो चलो वो कांस्टेंट की रिस्पेक्ट करे, वो इंडिविजुअल को सोसाइटी का पार्ट देख रहे हैं, तो क्या इसका भी कोई ड्रॉबैक हो सकता है? ड्रॉबैक हो सकता है। जैसे Positive Liberty में क्या हो गया कि freedom to freedom to participate, freedom to have participation in decision making, freedom to develop their mind and intellect, जैसे एजुकेशन सिस्टम। तो यहां पे आपने क्या देखा कि गवर्नमेंट का एक रोल आ जाता है, ठीक है। तो ड्रॉबैक बस इतना ही है कि लोगों को यह चिंता रहती है कि गवर्नमेंट आज जो पावर में आई है कल कोई टेरेंट ना बन जाए, मतलब गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट क्या एक्सेसिव कंट्रोल ना करने लगे, किस नाम पे, आ, आ, जैसे Freedom के नाम पे क्या होने लगेगा, धीरे धीरे कॉन्स्टेंट्स लगाते जाएंगे लगाते जाएंगे, और फिर गवर्नमेंट क्या करेगी, अपनी इच्छा के हिसाब से अनरीजनेबल कॉन्स्टेंट्स अगर लगाने लगी तो Positive Liberty किसी काम की नहीं रह जाएगी। आप जो वेलफेयर स्टेट को बोल रहे थे वो वेलफेयर स्टेट कब अथॉरिटेटिव स्टेट बन जाएगा पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस कारण से कुछ थिंकर जो है वो Positive Liberty को क्रिटिसाइज करते हैं कि आप स्टेट पर विश्वास मत करो, ये ब्लफ कर जाएगा आपके साथ में, ठीक है। तो ये कहानी, ये दोनों के ड्रॉबैक थे, पॉजिटिव और Negative Liberty मैंने आपको समझाई। आशा करता हूं चीजें समझ में आई है, Negative Liberty और Positive Liberty, ठीक है। आप इसको कैसे समझ सकते हो, Freedom के जो अलग अलग दो डायमेंशन है उनकी मदद से समझ सकते हो, या फिर आप कह लो इसे क्लासिकल और मॉडर्न लिबरलिज्म की डेफिनेशन के हिसाब से समझ सकते हो, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है यहाँ पर। I hope you enjoyed it, सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. अब इंपॉर्टेंट चीज सुनो, आपने चैप्टर के मेजर मेजर पार्ट सारे पढ़ लिए। Freedom की जब हम बात करते हैं तो Freedom में एक जो सबसे इंपॉर्टेंट डायमेंशन है वो है Freedom ऑफ एक्सप्रेशन, ठीक है, freedom of speech and expression कि आप जो फील करते हो। अब मतलब आज वैसी Freedom तो नहीं कि आपके हाथ पैर में शैकल्स लगा दी हो, आपको बेड़ियों में कस के बांध के रखा हो, ठीक है, स्लेवरी नहीं है ना। लेकिन आज Freedom का जो डिबेटेबल इशू है वो freedom of speech and expression किस हद तक होना चाहिए, कितना होना चाहिए, रिस्ट्रिक्शंस होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें, ठीक है। तो वो जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं उस टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.